हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, ऐसी उम्मीद तो कर ही सकता हूँ, पर मुझे भी पता है कि यूपी पुलिस वाले बच्चे तो हिम्मत हारे ही हुए हैं और साथ में एसएससी जीडी से जो बच्चे अभी अभी आउट हुए हैं तो उनको भी लग रहा होगा कि सर पता नहीं अब यूपी पुलिस में भी होगा या नहीं होगा, क्योंकि ऐसा सोचते हैं बच्चे। बच्चे का सोचने का तरीका और लेवल बताता हूँ मैं, वो ऐसा होता है कि यार यहाँ पचास हज़ार जीडी में वैकेंसीज थी, मेरा तब भी नंबर नहीं आया, चार लाख बच्चों में नंबर नहीं आया, तीन लाख बच्चे लिए गए हैं उनमें नंबर नहीं आया, तो मेरा पचास, मेरे जो है जो सैंतीस हज़ार अड़तीस हज़ार यूपी पुलिस में आएँगे उनमें कैसे हो जाएगा सिलेक्शन? ऐसी सोच रखते हैं बच्चे। पहली बात तो बच्चों ये बात है कि जो आपसे ऊपर करके आए थे स्कोर वो सारे सेलेक्ट हो जाएँगे। आशा करो भगवान से, अगर प्रार्थना ही करनी है तो ये करो कि भैया यूपी पुलिस का जब एग्जाम हो, चलो फॉर्म तो ये डाल देंगे वो भी, लेकिन जब एग्जाम हो तो ये सारे लोग ट्रेनिंग पर होने चाहिए ताकि ये यूपी पुलिस का एग्जाम ही ना दे पाए। तो ये आशा कर सकते हो, भगवान से प्रार्थना करे करो तो ऐसी करे करो। तो अब एक तो ये, दूसरा ये कि जो आपसे ऊपर के तो वो सब सेलेक्ट हो गए, आप, आप अब नए नहीं हो competition में, अब आपके पास एसएससी जीडी का एक अनुभव है, चाहे वो फेल होने का हो या पास होने का हो, वो अलग बात है, फेल होने का ही सही, पर आप अनुभवी हो। अब अब आपकी शुरुआत वास्तव में एक अनुभव से होगी और आप जो फेल हुए हैं उनमें टॉपर हो आप। क्या एसएससी जीडी में फेल हुए में टॉपर हो आप। और दूसरा बच्चों, जो आप ये सोचते हैं कि भैया पचास हजार वैकेंसीज में मेरा नहीं हुआ तो यूपी पुलिस में जो अड़तीस हजार या सैंतीस हजार की बात चल रही है तो क्या इसमें मेरा हो जाएगा? इसका कारण बता देता हूं बच्चों। ये थी एसएससी जीडी की वैकेंसी, इनमें आप फेल हुए, जो हाल फिलहाल में फेल हुए उनकी, उनके लिए है अभी ये बात, पास हुए हो तो बहुत बढ़िया बात है। और यूपी पुलिस नौकरी भी अच्छी है, नो डाउट, वर्दी का रौब पुलिस में ही दिखता है, ये भी बात पक्की है। वो देश रक्षा का अगर इसका मन है वो जीडी में जाता है, बिल्कुल। जनता की रक्षा का मन है वो पुलिस में जाता है, बिल्कुल। वर्दी का रौब दिखाने का मन है तो वो यहाँ जाता है। वर्दी लवर यहाँ जाते हैं, रौब वाले यहाँ जाते हैं, दोनों में फर्क यही है। अब आप देखो कि यार ये जो ना सैंतीस हजार और ये जो पचास हजार है, यहाँ पर अगर आप यूपी के पद देखोगे ना, वो बयालीस सौ सोलह थे यूपी के लिए, सिर्फ बयालीस सौ सोलह। तो आपने जो फाइट लड़ी है ना, वो पचास हजार की नहीं लड़ी, वो बयालीस सौ सोलह पदों की लड़ी है। और यहाँ जो ये आएँगे पद, ये यूपी के लिए आएँगे नहीं सर, इसमें भी अदर स्टेट आते हैं। अब आप सुन लो, इसमें मात्र दस परसेंट अदर स्टेट के सिलेक्शन होता है, मात्र दस परसेंट। दस परसेंट में ऑलमोस्ट सारे अदर स्टेट रहते हैं। क्यों सर ऐसा कोटा फिक्स? कोटा फिक्स नहीं है। अदर स्टेट जो भी यूपी पुलिस का फॉर्म भरता है वो सब जनरल में काउंट होता है।
कोटा फिक्स नहीं है। और जो पिछला रिकॉर्ड है वो ये कहता है कि करीब 10 परसेंट अदर स्टेट की अदर स्टेट ले जाते हैं 10 परसेंट। अगर इसमें से 10 परसेंट यानी सैंतीस सौ वैकेंसीज वो ले भी गए तो अभी आपके पास तैतीस हजार तीन सौ बचती हैं। अब आप सोचो ये सिर्फ यूपी के लिए, आप सोचो ये ऑन एन एवरेज रहा है अब तक, यहाँ बयालीस सौ सोलह थी और यहाँ तैतीस हजार तीन सौ। अब आप सोचो ना बच्चों यार ये तो इससे आठ गुनी वैकेंसीज हैं, तो यहाँ तो इसके मुकाबले अगर उस competition से कंपेयर कर रहे हो तो भाई इससे करो। वहाँ तो आपका जो बच, आपकी जो वैकेंसीज थी वो सिर्फ इस पे फाइट थी, और लड़कियों में देखो तो सिर्फ 400 पद थे, और यहाँ तो लड़कियों के 20 परसेंट रहेंगे। लड़कियों के लिए तो बहुत आसान होता है यूपी पुलिस इसके मुकाबले, एसएससी जीडी के मुकाबले। पर यहाँ पर कुछ बच्चे एक्स्ट्रा आ जाएँगे क्योंकि जिनकी एक सौ अड़सठ हाइट है वो यहाँ फॉर्म अप्लाई नहीं करते, यहाँ करते हैं। एज में एज में ऑलमोस्ट इस बार तो बराबर ही थे बच्चों। इस बार तो 26 साल तक वालों को मौका दिया था एसएससी जीडी ने, ओबीसी में 29 साल वालों को वहाँ 27 तक ही मिलेगा, जनरल वालों को 22 तक छूट मिल जाएगी तो अच्छी बात है, ठीक है, इसको देखकर ही छूट दे दें, अच्छी बात है। तो ये जो मैं आपको कंपैरिजन बता रहा हूं, ये आपको हौसला देने के लिए बता रहा हूं। जो ऐसा हौसला हारे बैठे हैं कि पचास हजार है, मैं क्यों तैयारी करूं, मेरा तो फिर सैंतीस में कैसे आ जाएगा, अड़तीस में कैसे आ जाएगा, तो भाई ये उनके लिए है। और बच्चों सिलेक्शन देखिए, मौसमी बच्चों का कभी नहीं होता। मौसमी कौन सा होता है? मौसमी होता है जब एग्जाम आया, एग्जाम डेट पता चली, मैंने तैयारी शुरू कर दी। यार आपको पता है कि मेरी हाइट एक सौ अड़सठ है, मेरी हाइट एक सौ उनहत्तर है, मैं कहीं और लायक हुई नहीं, तो आप कह दो ना यार मेरे को यूपी पुलिस ही चाहिए, मैं क्यों करूं और मुझे क्यों उम्मीद से रहूँ? क्या सर यूपी पुलिस की वैकेंसी नहीं आती टाइम से? बात भी सही है। और इतना आपका भाई ये कह रहा है सीना ठोक के कि 2023 में वैकेंसी आएँगी, कब आएँगी मुझे नहीं पता, पर 2023 में आएँगी इतना पक्का पता है, ठीक है। अभी मैं आपको महीना कंफर्म नहीं कर सकता। Second half most probably second half मतलब जून से जुलाई, जो एक जुलाई चलता है वो सेकंड हाफ होता है, फर्स्ट जून तीस जून तक फर्स्ट हाफ होता है, उसमें सेकंड हाफ में कभी भी तीस जून तक मुझे उम्मीद कमी लगती है बच्चों, आ जाए अच्छी बात है, ठीक है। एज वेज में कितनी छूट देंगे ये सब बच्चों, जब मुझे वैकेंसी का ही नहीं पता तो मैं क्या एज की छूट बता सकता हूं, देंगे या नहीं देंगे? तो ये सब तो बेकार की बात है, अगर मैं कुछ बता भी जाऊँ तो आपको सब झूठ ही होगा, ठीक है, सब एक तुक्का ही होगा, और तुक्का ही मारना तो यार आप किसी और से लगवा लो, मुझसे क्यों लगवाना चाहते हो, ठीक है। तो बच्चों कुल मिलाकर मैं इस competition को दिखा करके आपकी आँखें खोलना चाहता था कि बच्चों आप डरो मत, यूपी पुलिस है आपके पास, आँखें खोल के देखो, लेकिन पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसके इंतजार में भी बहुत सारे बच्चे बैठे हैं। 20-25 लाख फॉर्म भरे जाएंगे, सिलेक्शन सिर्फ सैंतीस अड़तीस हजार का होना है। उन्नीस लाख बासठ हजार बच्चे अगर 20 लाख फॉर्म है, निराश हताश वापस लौटना होगा और सिर्फ यही कहना होगा आपने कट ऑफ कम लगाई थी, थोड़ी ज्यादा लगाते वरना मैं रहता नहीं। अरे ज्यादा लगाता भाई, कट ऑफ से तुम्हारे रहने का क्या मतलब है यार। एक होप दी है आपको, फिजिकल करते रहो। ठीक है बच्चों।